Hello friends, welcome REENA'S TADKA. तो आज हम बताएंगे आपको कैसे तीन मिनट में आलू बॉईल करते हैं माइक्रोवेव में। आप कभी भी कर सकते हो आलू बॉईल। आपको आलू पराठा खाने का मन हो या कोई भी चाट खाने का मन हो तो आप तुरंत बना सकते हो तीन मिनट में। तो शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पर चार मीडियम साइज़ आलू ले लिए हैं, बड़े साइज़ के ना लें, मीडियम साइज़ के आलू ले लिया मैंने इस तरह के, और इसे अच्छी तरह से वॉश कर लिया मैंने। अभी क्या करना है, अभी हम नाइफ़ से इसे इस तरह से एक दो बार सब जगह पे थोड़ा सा होल कर लेंगे इस तरह से, इस तरह से सारे आलू को, ज़्यादा नहीं, तीन बार आप करोगे तो काफ़ी है, तीन होल इस तरह से कर लेंगे। और इस तरह से अच्छी तरह से इसे वाइप कर लेंगे किचन टॉवल से, अच्छी तरह से इसे पोंछ लेंगे, कोई पानी ना हो। और मैंने यहाँ पर लिया है माइक्रोवेव सेफ प्लेट लिया है, जो माइक्रोवेव में यूज़ होता है वो मैंने प्लेट लिया है इस तरह का। तो इसे इस तरह से रख लेंगे। और दोस्तों आपको ये माइक्रोवेव सेफ प्लेट ही लेना है इसे स्टीम करने के लिए इस तरह का। तो इसे हम माइक्रोवेव में डालते हैं। अभी हम माइक्रोवेव स्टार्ट कर देंगे। आलू के ट्रे को रख देंगे इस तरह से स्लोली, बंद कर देंगे। तो दोस्तों अभी हमें करना है क्या, अभी हम जब भी हम खाना गर्म करते हैं, अगर आप माइक्रोवेव यूज़ करते हो घर पे खाना गर्म करने के लिए, तो जैसे हम खाना गर्म करते हैं जिस तरह से, जैसे आपका स्टार्ट का बटन होता है, री आप रीस्टार्ट करके खाना गर्म करते हो, वैसे ही यहाँ पर क्विक स्टार्ट है। तो मैं क्विक स्टार्ट को दबाओगी, जानते हो कि एक बार दबाने से थर्टी सेकेंड्स होता है, दोबारा दबाने से वन मिनट होता है। धीरे धीरे आपको ये दबाते रहना है तब तक ये थ्री ना दिखाई दे। यहाँ पर थ्री पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो दिखाई देगा। तो हम दबाएंगे इसे, कंटिन्यूस दबाना है। तो थ्री पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो हो गया, तो स्टार्ट हो गया है। अब ये स्टीम होना शुरू हो गया है। आलू स्टीम होने की खुशबू आ रही है दोस्तों, तो होने आया है ये। चेक करते हैं अभी। तो हमारा आलू बॉईल हो चुका है, इसे निकाल लेते हैं। का माइक्रोवेव से निकाल लिया है। अभी क्या करें कि नॉर्मल पानी लिया है मैंने यहाँ पर, रूम टेम्परेचर नॉर्मल वाटर। तो हम इसमें डिप कर देंगे, अंदर डाल देंगे इस तरह से, ताकि आसानी से हम इसका स्किन पील कर सके, निकाल सके इस तरह से। इसे रख देंगे थर्टी सेकेंड्स या तो एक मिनट के लिए थोड़ा रख देंगे इसे इस तरह से।
तो दोस्तों आलू ठंडा हो चुका है, पानी में रह के इस तरह से हम निकाल लेंगे इसे इस तरह से। देखिए बहुत फटाफट बन जाता है दोस्तों माइक्रो ओवन में, तीन मिनट में बन जाता है। कभी भी आपको आलू से बना हुआ कोई भी चीज़ खाने का मन हो, जैसे कि साबूदाना वड़ा बनाना है आपको, या तो साबूदाना खिचड़ी, दही वड़ा, पानी पूरी, आप जो भी चीज़ खाना चाहे इसमें आलू यूज़ हुआ फटाफट बना सकते हो। जैसे कि आलू पराठा, रगड़ा पैटीज़, भेल पूरी, सब आलू से बनी हुई चीज़ आप फटाफट बना सकते हो इस तरह से। तो बहुत इजी तरीका है दोस्तों, ज़रूर ट्राई कीजिए माइक्रो ओवन में। जैसे आप खाना गर्म करते हो वैसे ही आपको करना है। अगर आपका तीन मिनट में ना हो तो आप थर्टी सेकेंड्स के लिए और भी दे सकते हो आलू को स्टीम करने के लिए। तो इस तरह से निकाल लिया है हमने। अभी इसे हम कट करके बताएंगे आपको। तो इसे कट करके बताते हैं इस तरह से, आप देख सकते हो कितने अच्छी तरह से कुक हो गया अंदर से, कितने अच्छी तरह स्टीम हुआ है आलू। इस तरह से आप स्लाइस कट के आप सैंडविच बना सकते हो, वेजिटेबल सैंडविच हो, ब्रेड कटलेट, आपको जो पसंद है आप बना सकते हो इस तरह से। कितनी अच्छे से स्लाइसेस हो गए आप देख सकते हो। बहुत अच्छी तरह से बन जाता है दोस्तों माइक्रो ओवन में तीन मिनट में। आप देख सकते हो इस तरह से कितनी अच्छी तरह से पक गई है अंदर से, केवल तीन मिनट में। ये रहा दूसरा आलू में मैं दिखा देती हूँ आपको इस तरह से कितनी अच्छी तरह से कट गई आप देख सकते हो। बहुत अच्छी तरह से बन जाती है। इस तरह से इसे भी काट के बताती हूँ आपको मैं। बिल्कुल कच्चा नहीं है अंदर, बहुत अच्छी तरह से पक गया है। तो दोस्तों कभी भी चाट खाने का मन करे ज़रूर ट्राई कीजिए इस तरह से माइक्रो ओवन में, तुरंत बन जाता है तीन मिनट में। अगर आपका तीन मिनट में ना बने तो आप थर्टी सेकेंड्स और भी दे सकते हैं इसे कुक करने के लिए। तो दोस्तों कितनी आसानी से बन गया है, देखिए आलू बॉयल। ज़रूर ट्राई कीजिए, ज़रूर लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरी अगली रेसिपी और अगली वीडियो के लिए। Thank you.